नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी back hook blouse cutting and stitching. तो यहाँ पे हम छत्तीस साइज का ब्लाउज बनाएंगे, तो उसके लिए हमने कपड़ा लिया है। ये हमारा साड़ी का जो कपड़ा है वो इस तरीके का है। देखिए यहाँ पे डिजाइन बनी हुई है और यहाँ पे बाजू पे। तो ये सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे। अस्तर को हमें डबल करके रखना है इस तरीके से। अब हमें जैसे हमारी छत्तीस चेस्ट है तो हमें पहले अठारह इंच पे एक निशान लगाना है। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे तीन इंच सिलाई के लिए कपड़ा अलग से। तो इस तरीके से हमने आगे और पीछे के दोनों पल्लर निकाल लिए हैं। इसके बाद हम इसको ऐसे डबल करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें इसे छोटा बड़ा करना है, क्योंकि आगे का जो पल्लर है वो थोड़ा हमारा बड़ा रहेगा, क्योंकि उसमें हम प्लेटें डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे हमारे पीछे की लंबाई है चौदह इंच, तो हमें कपड़े की लंबाई लेनी है पंद्रह इंच, और यहाँ पे हमने दो इंच लिया है बड़ा आगे का पल्लर। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये चार पल्लर होने चाहिए, जो खुली वाली साइड है यहाँ पे हम आरुमल का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें शोल्डर लेने है छः इंच और आरुमल लेंगे वो भी लेंगे हम छः इंच, और यहाँ से ऐसे गोलाई। तो कितनी दूरी है यहाँ पे, आधा इंच की दूरी है। अब गले की चौड़ाई हम यहाँ पे लेंगे ढाई इंच, गले की लंबाई आगे की रखेंगे हम छः इंच और ऐसे गोलाई। सबसे पहले हमें आरुमल का कटिंग करना है। ये हमारा पीछे का जो छोटा है लंबाई में वो पीछे का पल्लर है। यहाँ पे ले लिया हमने ढाई इंच और पीछे का गला हम रखेंगे यहाँ पे ग्यारह इंच का, और इसको देखिए हम बी में बनाएंगे इस तरीके से। पीछे की प्लेट का निशान हम यहाँ पे लगाएंगे ऐसे।
अब यहाँ पे हमें टक्स का निशान लगाना है दस इंच पे और तीरे का निशान लगाएंगे यहाँ पे हम चौदह इंच पे, क्योंकि इसमें हम छोटा सा तीरा लगाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं लगाएंगे। एक इंच हमें ऊपर की साइड लेना है इस तरीके से। और जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है, जैसे छत्तीस हमारा चेस्ट है तो छत्तीस का आधा अठारह इंच, अठारह का आधा करेंगे तो नौ इंच आएगा। तो ये हमारा फिटिंग का हो गया। अब हमें यहाँ पे बीच में प्लेट डालनी है तो नौ इंच का आधा करेंगे तो साढ़े चार इंच। ये हमारी प्लेट रहेगी, मेन प्लेट। अब हमें यहाँ पे दो इंच की दूरी रखनी है। तो इस तरीके से हमने प्लेटों का निशान लगा लिया। दो दो इंच की ऐसे हमारी दूरी होनी चाहिए। अब देखिए आगे की साइड हमें यहाँ पे आरूमल का कटिंग करना है। यहाँ पे लगा लेंगे कैंची के कट। अब देखिए यहाँ पे हमारे जो कपड़े की चौड़ाई है वो है सत्रह इंच और लंबाई बाजू की हमें रखनी है यहाँ पे दस इंच, तो हम यहाँ पे बारह इंच पर कटिंग करेंगे। अब देखिए यहाँ पे डबल है, यहाँ पे लेना है हमें तीन इंच। इसको हमें ऐसे ऊपर की साइड लेके जाना है बाजू का कटिंग। आधा इंच हम यहाँ पे मोरी का कटिंग कर लेंगे, क्योंकि हमारी जो मोरी है वो बारह इंच की है, तो छः इंच हो जाएगा ये हमारा फिटिंग का। अब देखिए सबसे पहले हमें अपने कपड़े को, जो हमारा ये डिज़ाइन है तो ये आगे का डिज़ाइन है, इसको हम आगे की साइड लेंगे। सबसे पहले हम इसमें आगे का पार्ट निकाल लेंगे। इस तरीके से हमें डबल करना है। अब यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे, क्योंकि आगे का जो डिज़ाइन है वो हमें पूरा अच्छे से लेना है। यहाँ पे रखेंगे हम अपने तीरे को।
आगे का पल्ला निकाल लिया, अब हमें बाजू निकालनी है। अब देखो दोनों हमने बाजू निकाल ली। अब हमें पीछे का पार्ट निकालना है। अब देखिए यहाँ पे एक कपड़ा बचा हुआ है, इसको हम ऐसे करके डबल करेंगे। अगर हम पहले पीछे का पार्ट निकाल लेते फिर हमारा बाजू नहीं निकलता, तो हमें बाजू पूरी लंबाई में चाहिए। तो देखिए यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे। तो यहाँ पे हमारा ये पीछे का पल्लर भी निकल गया। अब हमें निकालना है आगे की जो पट्टी है वो निकालनी है। तो देखिए पीछे की साइड हम काज वाली पट्टी लगाएंगे, तो यहाँ से निकाल लेंगे। इसको हम डबल करके लगा लेंगे। देखिए काज वाली पट्टी को ऐसे एक पट्टी हम इसमें से निकाल लेंगे, हुक वाली पट्टी। ये हो गई हमारी हुक वाली पट्टी। अब हमारे पास एक कपड़ा बचा हुआ है आरुमल का, तो इसमें से हमें निकालनी है गले में पट्टी। इस तरीके से हम पहले कपड़े को अलग करेंगे। उसके बाद देखिए हमें ऐसे करना है तिरछा। अब यहाँ पे हमें पट्टी की चौड़ाई रखनी है एक इंच, ऐसे करके। अब हम इसको ऐसे जोड़ेंगे।
ऐसे करके हमें जोड़ना है ऐसे। तो ये गले की पट्टियाँ हो गई और ये हो गई हमारी हुक और काज वाली पट्टी। ये हो गया हमारा पीछे का पल्ला और ये हो गई हमारी बाजू और ये हमारा आगे का पार्ट है। देखिए इस तरीके से। तो अगर आप इसकी स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं, हमें स्टिचिंग भी बताइए। तो आप लोग कहेंगे तो मैं इसकी स्टिचिंग ज़रूर बताऊंगी। और वैसे मैंने कई साइज के ब्लाउज की स्टिचिंग और कटिंग दोनों डाली है बैक हुक की। अगर आपको अच्छा लगे तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें बैक हुक ब्लाउज की स्टिचिंग कैसे करते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ सीखना है या पूछना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो भी नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।